सब्सक्राइब आज हम बात करने वाले हैं डिफेमेशन यानि की मानहानी के बारे में कि यह जो नया भागतिय न्याय सहींता जो IPC को रिप्लेस करेगी इसमें मानहानी को लेकर क्या प्रावधान किये गए हैं इसमें कितनी सजा होगी क्या इसमें कोई बदलाव लाए गए है आज हम इसको डिटेल में बात करेंगे लेकिन उससे पहले एक और आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपको ऐसे ही लीगल अपडेट्स दे सकें सबसे पहले बात करें कि इसे कोई जूट बोलने से किसी की भी रेपुटेशन मान की समाजिक प्रतिष्था में कोई कमी आती है तो इसे मानहानी कहते हैं मान लीजे आपके उपर कोई जूटा चोरी का इर्जाम लगा दिया जाता है आपके उपर गलत केस कर दिया जाता है या आपके कैरेक्टे के बारे में कोई गलत बाते बोली जाती है तो यह सब मानहानी के अंदर आता है लेकिन इसमें सजा कितनी है पहले IPC के section 499 में defamation को define किया गया था बताया गया था कि आखिर defamation किसे कहते हैं इसमें क्या-क्या exceptions हैं क्या-क्या प्रावधान है उसमें सारी चीज से 499 में बताई गई थी और section 500 में यह बताया गया था कि यह अगर किसी विकति कोन किया जाता है कोई भी किसी व्यक्ति की सामजिक प्रतिष्था को ठेश पहुंचाता है उसके बारे में गलत बाते कहरता है दुश्परचार करता है तो इस व्यक्ति को दौ साल की जेल की सजा हो सकती थी यह उसके निए लगाया जा सकता था या दोनों ही चीज़े हो सकती थी अब लोगों के दिमाग में सवाल आ रहे हैं कि क्या नए कानून में भी लेकर कोई प्रावधान कीये गए या इस सेक्शन को डिलीट कर दिया क्योंकि बहुत सारे लोगों ने यह बोला कि आप तो सेक्शन 499 को 500 को डिलीट Property कर दिया गय direction तो इसका मतलब की मानहानी भी का सेक्शन खतम हो गया नहीज ऐसा नहीं है यहां पर जो नएा कानून आने वाला है बहरतिय न्या सहिंता इसमें डिफिमेशन का जो मैंनाहानी को मानहानी कpad क्या होती है कि उसमें कितना समय की सजा हो सकती है अगर किसी की भी सामजिक प्रतिष्टा को जूट बोलकर या उसके बारे में दुश परचार करके ठेस पहुचाने की कोई कोशिश करता है तो इसे मानहानी कहा जाता है और इसमें अभी भी दो साल तक की सजा हो सकती है या उसके उपर फाइन लगाया जा सकता है या कम्यूनिटी सर्विस क सजा भी दी जा सकती है यानि की कोई सामुदाइक सेवा करने का भी दंड दिया जा सकता है जैसे कि किसी को कह दिया जाए कि आप दो महिने के लिए किसी सरकारी स्कूल में या किसी एंजियो में मुफ्त में पढ़ाएंगे या लोगों को किसी बात को लेकर जागरूप करें time कर वाएंगे हैं यह इसा ही कोई सामुदाइक सेवा दी जा सकती है तो डिपर्मेशन में अभी भी साल तकी सजा हो सकती है जुर्माना लगाया जासकता है यह सामुदा Credit क सेवा कदer द्ड का आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और आपके इन और मुद्धों पर वीडियो चाहते हैं प्लीज कॉमेंन सेक्षिन में बताईए धन्यवाद